Hi everyone, I wish कि आप सब बहुत अच्छे हैं एंड हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Canada के बारे में। एक बहुत ही अच्छी खबर है ट्रैवलिंग को लेकर हमारे भारत के लोगों के लिए। Canada ने ये अनाउंस किया है कि एक अप्रैल से आपको कोई भी प्री एंट्री कोविड नाइन्टीन का टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हो, यानी कि आपने दोनों डोजेज़ ली हैं कोविड नाइन्टीन की, तो आपको कोई भी टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही राहत की बात है बिकॉज़ अब Canada में केसेस कम हो रहे हैं, तो इसी को ध्यान में रखकर ट्रैवल की जो रिस्ट्रिक्शंस है उसको ख़त्म कर दिया गया है। तो मैं चाहता हूँ कि ये गुड न्यूज़ आपको ऑनलाइन दिखा दूँ, उसके बाद आपको पूरी स्टोरी ईजिली समझ में आ जाएगी। सो आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर यह है गवर्नमेंट ऑफ Canada की ऑफिशियल वेबसाइट। इन्होंने यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया है, पढ़ लेते हैं। Government of Canada will remove pre-entry test requirement for fully vaccinated travelers on April 1st, यानी कि पहली फर्स्ट अप्रैल से जो भी इंडिया के लोग ट्रैवल करेंगे Canada में, उनको कोई भी प्री एंट्री टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। आगे पढ़ लेते हैं, पूरी स्टोरी ने अच्छे से एक्सप्लेन की हुई है, आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे लिखा है मार्च 17, यानी कि बहुत लेटेस्ट अपडेट है आप सभी के लिए। Today the government of Canada announce that effective April first 2022, fully vaccinated travelers will no longer need to provide a pre-entry COVID-19 test result to enter Canada by air, land or water. यानी कि बहुत क्लियर है, आप किसी भी रूट से Canada में एंटर कर रहे हैं, फ्लाइट के थ्रू, लैंड के थ्रू या शिप के थ्रू, तो अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हो तो आपको कोई भी प्री एंट्री कोविड नाइन्टीन टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये कौन से टेस्ट है मैं आपको आगे बताऊंगा इस वीडियो में। आगे लिखा हुआ है fully vaccinated travelers seek, seeking to arrive in Canada before April 1st, 2022 must still have a valid pre-entry test. यानी कि कहने का मतलब यह है कि अगर आप फुली वैक्सीनेटेड भी हो, लेकिन अगर आप एक अप्रैल से, यानी कि आप तीस, अ, इकतीस मार्च तक अगर Canada में आते हो तो आपको ये प्री एंट्री टेस्ट कराना पड़ेगा एक अप्रैल से पहले, लेकिन अगर आप एक अप्रैल का होगा तो नहीं कराना। आगे लिखा हुआ है as a reminder travellers arriving to Canada, arriving to Canada from any country who qualify as fully vaccinated may need to take a COVID-19 molecular test on arrival if selected for mandatory random testing. यानी कि ये आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप ट्रैवल कर रहे हो किसी भी कंट्री से, अगर आपने वैक्सीनेशन भी ली है तब भी आपको कोविड नाइन्टीन का मॉलिक्यूलर टेस्ट कराना पड़ सकता है, बट डिपेंड करता है कि जब कोई अगर आपको वहाँ पर ऑफिसर अगर आपको रोकता है रैंडम टेस्टिंग के लिए तभी आपको ये टेस्ट कराना होगा। यानी कि जब आप Canada पहुँचोगे तब वीज़ा ऑफिसर के ऊपर डिपेंड करता है, इमिग्रेशन ऑफिसर के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर वो आपको रोक लेता है तब आपको ये कराना पड़ सकता है। आगे लिखा हुआ है travellers selected for mandatory random testing are not are not required to quarantine while awaiting their test result. कहने का मतलब यह कि अगर आपको ये टेस्ट कराना भी पड़ेगा, टेस्ट कराने के बाद आपको वापस भेज दिया जाएगा जहाँ पर भी आपको जाना है, आपको क्वारंटीन होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आगे लिखा हुआ है for partially or unvaccinated travelers who are currently allowed to travel to Canada, pre-entry testing requirements are not changing. यानी कि अगर आप आपने आ, कह सकते हो एक डोज लगाई है कोविड नाइन्टीन की या आपने कोई भी डोज नहीं लगाई, आप अनवैक्सीनेटेड हो, तब आपको प्री एंट्री टेस्टिंग करानी ही पड़ेगी। आपके लिए कोई भी चेंजेस नहीं है, चाहे आप एक अप्रैल के बाद भी आओगे तब भी आपको करना पड़ेगा टेस्टिंग अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं ली है। आगे लिखा है unless otherwise exempt, all travelers 5 years of age or older who do not qualify as fully vaccinated must continue to provide proof and proof of an accepted type of pre-entry COVID-19 test result. यानी कि अगर आपको छूट नहीं दी गई है और अगर आप पाँच साल से ऊपर हो, अगर आप फुली वैक्सीनेटेड नहीं हो तो आपको कौन से प्री कोविड नाइन्टीन टेस्ट कराने पड़ेंगे, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं बता देता हूँ आपको। Pre entry COVID nineteen test का मतलब है a valid negative antigen test administered or observed by an accredited lab or testing provider taken outside of Canada no more than no more than one day before their initially scheduled flight departure time or their arrival at the land border or marine port of entry. कहने का मतलब यह है कि अगर आप Canada आ रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, तो आपको एक नेगेटिव एंटीजन टेस्ट करना पड़ेगा एक दिन पहले, जिस दिन आपकी फ़्लाइट है उससे एक दिन पहले आपको ये टेस्ट लेना पड़ेगा अपनी ही कंट्री में। यानी कि अगर आप इंडिया से आ रहे हो तो इंडिया से आपको करना पड़ेगा, लेकिन वो अक्रेडिटेड लैब होनी चाहिए और टेस्टिंग एजेंसी होनी चाहिए बाय गवर्नमेंट, तो इसका आपको ध्यान रखना है। आगे जो दूसरा टेस्ट है प्री कोविड नाइन्टीन टेस्ट है, a valid negative molecular test taken no more than 72 hours before the initially scheduled flight departure time or the arrival at the land border or marine port of entry. बहुत सिंपल है, यानी कि जो आ, दूसरा टेस्ट हो सकता है वो है नेगेटिव मॉलिक्यूलर टेस्ट, और वो आपको 72 आवर्स यानी कि बहत्तर घंटे पहले लेना है, जिस जब भी आपकी फ़्लाइट है उससे बहत्तर घंटे पहले आपको ये टेस्ट लेना पड़ेगा। उसके बाद तो ये कह सकते हो कि मेन जो टेस्ट हैं ये आपको कराने पड़ेंगे, और यही सारी की सारी ये अपडेट है जो लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए। तो I hope कि ये जो न्यूज़ है ये आपको पसंद आई होगी, ब्रेकिंग न्यूज़ है, आप सभी को इससे बहुत फ़ायदा होगा बिकॉज अब टेस्टिंग के लिए आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हो।
तो या अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन बटन को प्रेस ज़रूर करना, उससे आपको डेली Canada की वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। अगर आपको Canada का Spouse Visa चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हम आपको लगा के देंगे। अगर आपको Study Visa चाहिए तो वो भी हम लगाते हैं। अगर आपको Canada का Spouse Visa and Study Visa साथ में लगाना तो भी हम अप्लाई करते हैं। इसके अलावा अगर आपको PR अप्लाई करना है, आइल्स की कोचिंग चाहिए, अगर आपको फ्रेंच लैंग्वेज सीखनी है तो वो वो भी हम सिखाते हैं। तो हमारे पास सारे सोल्यूशन है, जस्ट आपको हमें कॉन्टैक्ट करना, हमसे मिलना है, देन उसके बाद हम आपकी पूरी मदद करेंगे। अगर आपको कोई सवाल तो प्लीज़ आप हमसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हो, सारे लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। So thank you so much आपके कीमती टाइम का। Best of luck and take care always.